Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस course environment by Shankar IAS academy को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। chapter 4 में हम लोग इस बुक की बात कर रहे हैं जो कि Aquatic Ecosystems के ऊपर है, और पार्ट 8 में हम इस चैप्टर को लेकर आज डिस्कस करेंगे। ठीक है, पिछले पार्ट में यानी कि पार्ट 7 में हम लोगों ने अबाउट the mangroves पढ़ा था कि क्या होते हैं मैनग्रोव्स। उससे पहले हम लोग एस्चुरीज के बारे में, वेटलैंड्स के बारे में, रामसर साइट्स के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें इस चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं। काफ़ी लंबा ये चैप्टर रहा है और अभी भी इसमें एक से दो पार्ट जो है वो और लगेंगे। आज हम लोग बात करेंगे कोरल्स को लेकर। ठीक है, कोरल्स, Coral Reefs को लेकर हम लोग आज बात करेंगे, देखते हैं ये चीज़ क्या होती है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस video सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोगों को चैनल का कंटेंट पसंद आ रहा है, हेल्पफुल ये कंटेंट आप लोगों के लिए हो रहा है, तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन वगैरह आपसे मिस ना हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखिए Coral Reefs, ठीक है, पहले हमें यह समझना जरूरी है कि कोरल्स क्या होता है। कोरल एक लिविंग एनिमल है। ठीक है, देखने में जिस तरीके से मैंने आपको यहाँ पर नीचे ये फिगर में दिखाया हुआ है, तो ऐसा देखने में हमको लगता है जनरली जब भी हम कभी इस तरीके की फिगर वगैरह देखते हैं तो हमें लगता है कि ये प्लांट है। ठीक है, लेकिन ये प्लांट नहीं है, ध्यान रखेंगे, it's a living animal. और कोरल जो है इसका सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है किसके साथ? एक एल्गी होती है that is known as zooxanthellae. ठीक, सबसे पहली बात सिम्बायोटिक रिलेशनशिप क्या होता है ये मैंने आप लोगों को पहले बताया हुआ है। ठीक है, symbiotic relationship is a plus plus relationship, यानी कि जिसमें दोनों को फायदा हो रहा है। ठीक है, जो दो लोग रह रहे हैं साथ में, दोनों को फायदा हो रहा है, that is known as a symbiotic relationship. तो कोरल का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप किसके साथ है? एल्गी। ठीक है, जूनथलाई इसका नाम है, which live on coral. ठीक, instead of living on the sea floor, the algae lives up on the coral which is closer to the ocean surface so that the algae gets adequate light. ठीक है, एल्गी जो है कोरल के ऊपर रिसाइड करती है, यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जो कोरल है वो एल्गी को क्या प्रोवाइड कर रहा है? कोरल जो है एल्गी को प्रोवाइड कर रहा है शेल्टर। ठीक है, उसको रहने की जगह मिल रही है। इतना तो हम यहां से समझ गए। तो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का मतलब यह है कि कोरल को भी बदले में कुछ ना कुछ इससे मिल रहा होगा। ठीक है, तो भी देखते हैं आगे जाके कि कोरल जो है जूनथलाई से उसको क्या मिलता है। ठीक है, यहां पर आप इस तरह की इमेज देख सकते हैं, बहुत ब्यूटीफुल कलर्स होते हैं इसमें। चलिए आगे देखते हैं, zooxanthellae assist the coral in nutrient production. ठीक है, nutrient production through its photosynthetic process, यानी कि एक तरीके से हम समझ गए कि कोरल जो है, सॉरी जो जूनथलाई है वो कोरल को क्या देता है?
जूनथलाई प्रोवाइड करता है कोरल को, एक तरीके से कह सकते हैं फूड, ठीक। और कोरल क्या दे रहा है? कोरल दे रहा है शेल्टर, तो दोनों का फायदा हो गया, ठीक है। These activities provide the coral with fixed carbon compounds for energy, enhance calcification. Calcification का मतलब होता है hardening by the deposition of calcium, ठीक, and mediate elemental nutrient flux. जो न्यूट्रिएंट फ्लक्स होता है हमारा, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग हम लोगों ने पढ़ी है, ठीक है, तो उसमें भी ये रोल जो है अपना निभाता है कौन? जूनथलाई, ठीक है। अच्छा, एक चीज मैं आपको यहां पर बताऊं, कैल्सिफिकेशन का मतलब है कि कैल्शियम होगा, काफी ज्यादा कैल्शियम होगा। और एक मैं आपको ज्योग्राफी से इसको मैं रिलेट करता हूं, we have learned about one kind of landforms in geography, that is the limestone landforms, ठीक है। और लाइमस्टोन में हमारा क्या होता है? कैल्शियम होता है। और वहां पर हमने आपको बताया था कि जहां पर हमारा रीफ्स होते हैं, ठीक है, जहां पर कोरल्स वगैरह पाए जाते हैं, रीफ्स वगैरह पाए जाते हैं, वहां पर इस तरीके के जो लाइमस्टोन लैंडफॉर्म्स हैं वो भी पाए जाते हैं। वो क्यों पाए जाते हैं? इसीलिए है क्योंकि कैल्सिफिकेशन, या बेसिकली अगर हम कहें तो ये जो कोरल्स है they have calcium in them, ठीक है, इनमें बहुत ज्यादा जो है वो कैल्शियम होता है। चलिए आगे देखिए, ये जो हमने ऊपर आपको दिखाया बहुत ज्यादा कलरफुल दिखाया हमने आपको, ठीक है ना, लेकिन ये कोरल्स जो होते हैं ये अपने आप में ऐसे कलरफुल नहीं होते, ठीक है, are actually not the beautiful colours of the coral reef. ये कोरल्स के कलर नहीं होते। कोरल्स अगर बात करें तो उनका कलर होता है व्हाइट, ठीक। Corals receive their colouration from the zooxanthellae living within their tissues. तो जूनथलाई जो है, ध्यान रखिएगा, दो चीजें प्रोवाइड करती है, पहला है फूड और दूसरा है कलर, ठीक। कलर भी प्रोवाइड किया जाता है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर उमर इमेज में दिखाया, इतने सारे आपको कलर्स दिख रहे हैं, लेकिन ये कोरल्स के अपने कलर नहीं है, ठीक। ये सारा का सारा कलर प्रोवाइड किया गया है किसके द्वारा? जूनथलाई द्वारा, जो एल्गी है उसके द्वारा, ठीक है। कोरल्स का कलर अपने आप में कैसा होता है? व्हाइट, ठीक, ये चीज ध्यान रखेंगे आप। चलिए आगे देखिए, the host coral polyp. Host क्यों बोला गया है? होस्ट इसलिए बोला गया है क्योंकि ये क्या कर रहा है? जगह प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, प्लेस प्रोवाइड कर रहा है, शेल्टर प्रोवाइड कर रहा है, किसको? एल्गी को। The coral polyp in return provides its zooxanthellae with a protected environment to live within, ठीक, and a steady supply of carbon dioxide for its photosynthetic process. अब ये एनिमल है तो रेस्पायर करेगा, यानी कि सांस लेगा, और सांस लेगा तो क्या छोड़ेगा? कार्बन डाइऑक्साइड, और वही कार्बन डाइऑक्साइड को जो है फोटोसिंथेटिक प्रोसेस के लिए कौन यूज करेगा? जूनथलाई। तो दोनों को फायदा हो रहा है, देख लिया आपने, दोनों को फायदा हो रहा है। कोरल को क्या फायदा हो रहा है? कोरल को खाना मिल रहा है, कोरल को कलर मिल रहा है। जूनथलाई को क्या मिल रहा है? जूनथलाई को रहने की जगह मिल रही है, और फोटोसिंथेटिक प्रोसेस के लिए या फोटोसिंथेटिक एक्टिविटीज के लिए जो कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत है वो भी मिल रही है, ठीक, ये समझ गए आप। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं, दो टाइप के कोरल्स होते हैं, एक होते हैं हार्ड कोरल्स और दूसरे होते हैं सॉफ्ट कोरल्स, ठीक, such as sea fans and gorgonians. जो हार्ड कोरल्स होते हैं वही सिर्फ रीफ्स बनाते हैं। रीफ्स क्या होती है? रीफ्स बेसिकली इस तरीके के, आप सिंपल इसको भाषा में समझिए, reef is a kind of barrier, या फिर आप समझिए इसको एक दीवार तरीके की होती है रीफ्स, ठीक। तो जो हार्ड कोरल्स हैं वही रीफ्स बनाते हैं, सॉफ्ट कोरल्स रीफ्स नहीं बनाते हैं, ठीक। यहां पर मैंने आपके लिए दो इमेज दिखाई है जिसमें आप बड़े आसानी से देख सकते हैं और समझ भी सकते हैं कि ये जो सॉफ्ट कोरल है ये इस तरीके का दिखाई देता है। This one is your, the first figure is your soft coral and this second figure is your hard coral, ठीक। और ध्यान रखेंगे कि हार्ड कोरल्स ही जो है वो रीफ्स बनाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए, the builders of coral reefs are tiny animals called polyps. मतलब काफी सारे ये छोटे छोटे एनिमल्स होते हैं इस तरीके के जो मिलकर फिर क्या बनाते हैं, रीफ्स, Coral Reefs, ठीक। As these polyps thrive, grow and then die, they leave their limestone और कैल्शियम कार्बोनेट स्केलेटन्स बिहाइंड। अब ये कैल्शियम के बने हुए हैं तो ये कैल्शियम कार्बोनेट का जो इनका स्केलेटन है उसको पीछे छोड़ देंगे जब ये मर जाएंगे उसके बाद, ठीक। The limestone is colonised by new polyps. अब वहां पर जो लाइमस्टोन है उसके ऊपर फिर जो नए पॉलिप्स हैं वो आएंगे। Therefore a coral, coral reef is build up of layers of these skeletons covered ultimately by living polyps. यानी कि एक के बाद एक क्या होगा कि एक लेयर होगी लाइमस्टोन की, फिर उसके ऊपर नए पॉलिप्स आएंगे, फिर वो नए पॉलिप्स ग्रो करेंगे, फिर उसके बाद वो कुछ समय के बाद डाई करेंगे, तो फिर वो अपना जो स्केलेटन है जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट है, लाइमस्टोन है, वो वहां पर छोड़ेंगे। तो इस तरीके से एक लेयर बन जाती है और इसी तरीके से जो है वो रीफ बिल्ड होता है, ठीक। The reef building और हर्माटाइपिक कोरल्स, ठीक है, इसको हर्माटाइपिक कोरल्स भी बोला जाता है जो रीफ बिल्डिंग होते हैं, ठीक है। बाकी जो रीफ बिल्डिंग नहीं होते हैं they are known as ahermatypic, ठीक, they are known as ahermatypic non coral building, ठीक। जो हर्माटाइपिक कोरल्स होते हैं ये बहुत तरीके का शेप्स बना सकते हैं। Coral Reefs कैसी हो सकती हैं, they can be branched, they can be table like और look like massive cups, boulders and knobs. बहुत सारे शेप्स वगैरह जो है कोरल्स के, जो Coral Reefs है उसके हो सकते हैं। While the majority of coral reefs are found in tropical and subtropical waters, tropical और subtropical waters में जनरली पाए जाते हैं, या हम कह सकते हैं जो मेजोरिटी है वो पाया जाता है, लेकिन कुछ-कुछ ऐसे भी हैं जो कोल्डर रीजन्स में डीप वाटर में भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो जनरली आप देखेंगे कि जो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में जो कोरल्स पाए जाते हैं they are found on the surface, ठीक, जनरली वो सरफेस पे होते हैं। और बाकी जो ये कोल्डर रीजन्स में पाए जाते हैं ये जनरली कहाँ होते हैं, डीप वाटर में होते हैं, ठीक, यानी कि गहरे पानी में होते हैं। आगे देखिए फीचर्स देख लेते हैं इनके क्या है। They occur in shallow tropical areas, मैंने यही बताया कि सरफेस के पास होंगे यानी कि शैलो पानी में है, ट्रॉपिकल एरियाज में है। Where the sea water is, अब पानी इसके लिए कैसा होना चाहिए ये भी ध्यान रखेंगे, clean, clear and warm water, थोड़ा सा वार्म, मतलब वार्म का मतलब होता है माइल्ड वार्म मतलब उबला हुआ पानी नहीं है, हॉट वाटर नहीं है, इट्स अ वार्म वाटर, मतलब जनरली थोड़ा सा गर्म होना चाहिए, अराउंड कह सकते हैं हम 25-26 डिग्री के आसपास का पानी, ठीक है, 25-26 डिग्री सेल्सियस के आसपास का पानी जो है इनके लिए बेस्ट है। किसके लिए? कोरल्स बनने के लिए, ठीक है। आगे देखिए, the coral reef cover in India in Indian water is रफली एस्टिमेटेड अप टू 19,000 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। इंडिया का जो वाटर है, यानी कि हमारा जो बे ऑफ बंगाल का रीजन है, यानी कि हमारा जो लक्षद्वीप आइलैंड्स है, जो हमारे अंडमान एंड निकोबार है, जो हमारा थोड़ा बहुत गुजरात में गल्फ ऑफ कच्छ के आसपास बनता है, ठीक है, कहाँ कहाँ पर बनता है अभी हम उसको देखते हैं। उसका टोटल मिला के अगर हम बात करें तो 19,000 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो Coral Reefs है इंडिया के पानी में, ठीक। Coral reefs are one of the most productive and complex coastal ecosystems with high biological diversity. ये ध्यान रखना है, मोस्ट प्रोडक्टिव है, one of the most, one of the most productive है, और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी भी यहां पर काफी हाई है। हमने कल जो बात की थी मैनग्रोव को लेकर, वहां पे भी हमने ये चीज समझी थी कि mangroves are also one of the most productive. तो मैनग्रोव भी काफी ज्यादा प्रोडक्टिव है और ये जो कोरल्स होते हैं ये भी बहुत ज्यादा प्रोडक्टिव हैं, ठीक। The high productivity is owing to the combination of its own primary production and support from its surrounding habitat. अब इसकी जो प्रोडक्टिविटी है वो ज्यादा क्यों है? क्योंकि ये एक तो खुद से प्राइमरी प्रोडक्शन तो कर ही रहे हैं और दूसरा जो इनका सराउंडिंग हैबिटेट है वहां से भी इनको सपोर्ट मिल रहा है, ठीक है। तो इसलिए इनकी प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। Reef building corals are a symbiotic association of polyps, that is coral animals, and zooxanthellae, that is the microscopic algae. ये तो ऑब्वियसली बात है, ये हम पहले ही जान चुके हैं कि जो रीफ बिल्डिंग कोरल्स हैं, ठीक है, जिनका नाम आप लोगों को पता होना चाहिए, they are also known as hard corals, they are also known as hermatypic corals, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो पॉलिप्स हैं, यानी कि कोरल पॉलिप्स हैं, जो कोरल एनिमल्स हैं, और जो जूनथलाई है, इनके बीच में क्या है, they have a symbiotic relationship. और सिम्बायोटिक रिलेशनशिप क्या होता है मैंने आपको पहले ही बता दिया, it's a plus plus relationship जिसमें दोनों को फायदा हो रहा है, ठीक है। आगे देखिए, the corals are generally slow growing colonies of animals, ठीक है। कोरल्स जो होते हैं वो थोड़ा सा स्लो ग्रो करते हैं, बहुत जल्दी ग्रो नहीं करते हैं, और जूनथलाई जो है they are fast growing plants, zooxanthellae जो है वो फास्ट ग्रोइंग होते हैं। Even though corals live in nutrient poor water, क्योंकि कोरल हमने बात करी है क्लीन वाटर में होगा, ठीक है, क्लीन वाटर में होगा, क्लियर वाटर में होगा, इसलिए it can be said as a nutrient poor water. Nutrient rich water में क्या होता है ये हमें पता है, हम लोग पहले बात कर चुके हैं यूट्रोफिकेशन वगैरह की, एल्गल ब्लूम वगैरह की। तो जहां पर न्यूट्रिएंट रिच वाटर होगा, ठीक है, यानी कि जिस पानी में न्यूट्रिएंट ज्यादा होंगे वहां पर यूट्रोफिकेशन हो जाता है, ये हमें पता है। और वो भी न्यूट्रिएंट किस तरीके के हैं, नाइट्रेट्स हैं, हमारे फॉस्फेट्स हैं, जो हमने जनरली बात की थी कि हमारे फर्टिलाइजर्स वगैरह से जो आते हैं, ठीक है ना। तो कोरल्स वैसे पानी में नहीं होंगे, कोरल होने के लिए क्लीन वाटर, क्लियर वाटर और थोड़ा सा वार्म वाटर होना जरूरी है, ठीक है। तो यही चीज यहां पर लिखी गई है कि हालांकि जो ये कोरल्स हैं ये न्यूट्रिएंट पुअर वाटर्स में पाए जाते हैं, लेकिन इनकी जो कैपेबिलिटी है स्कार्स न्यूट्रिएंट्स को रिसाइकिल करने की वो बहुत अच्छी है, ठीक है, यानी कि ये न्यूट्रिएंट साइकिलिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। In coral reef system many invertebrates, vertebrates and plants live in close association to the corals with tight resource coupling. अब टाइट रिसोर्स कपलिंग का मतलब क्या है कि एक ही जगह पर अगर बहुत सारे इस तरीके के प्लांट्स एंड एनिमल्स रहेंगे तो जगह के तो रिसोर्सेज लिमिटेड है, अब उसी में सबको रहना है, उसी में सबको अपने खाने की व्यवस्था करनी है, तो इसलिए थोड़ा सा रिसोर्सेज का एक तरीके से आप कह सकते हैं कि क्रंच हो जाता है। तो आपस में ये फिर क्या है, मतलब मिलजुल के रहते हैं, रिसोर्स कपलिंग करके रहते हैं, ठीक है ना, ये चीज़ है। रिसाइकलिंग है। इसके बाद allowing corals to have extremely high productivity and biodiversity, इसीलिए जनरली जो है tropical rain forest of the oceans भी इनको बोला जाता है। किसको? Coral Reefs को। जो कोरल रीफ इकोसिस्टम है इसको बोला जाता है tropical rain forest of the oceans. तो कभी-कभी अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि tropical rain forest of the oceans क्या है, तो वो ध्यान रखेंगे they are coral reefs, ठीक। क्योंकि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट अगर हम लैंड की बात करें तो एक ऐसा रीजन है जहां पर प्लांटेशन वगैरह बहुत ज्यादा है, या जहां पर हम कहें कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो है वो बहुत ही ज्यादा है, ठीक है। It's a highly rich biodiverse region tropical rain forest हमारा जो है, तो इसीलिए इसकी भी जो डाइवर्सिटी है वो काफी ज्यादा है। Coral Reefs की प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, डाइवर्सिटी ज्यादा है, इसीलिए इसको बोला जाता है tropical rain forest of the ocean, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं इनके क्लासिफिकेशन के बारे में। क्लासिफिकेशन जो है डिपेंडिंग अपॉन their location, इनको चार टाइप में क्लासिफाई किया जाता है। One is your fringing reef, second is patch reef, third is barrier reef and fourth one is the atoll reef, ठीक। देखिए क्या क्या है ये। Fringing reefs are contiguous with the shore and they are the most common by occurring free reef form found in Andamans. जो अंडमान हमारा आइलैंड है, अंडमान एंड निकोबार में से जो अंडमान है वहां पर यह पाया जाता है। ये शोर के साथ, यानी कि जो हमारा तट होता है, ठीक है, उसके साथ कंटिगुअस होते हैं। कंटिगुअस मतलब उससे लगते हुए ही होते हैं लगभग। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं this is your shore region, और यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके से ये रीफ्स बनी हुई हैं। तो this is your fringing reefs, ठीक है। ये कैसी रीफ्स हो जाएंगी? These are your fringing reefs, यानी कि आप कह सकते हैं कि ये लैंड के पास पाए जाएंगे, ठीक है, नियर the land. और अंडमान में इस तरीके के रीफ्स इंडिया में पाए जाते हैं। The next is patch reefs. Patch reefs क्या है? They are isolated and discontinuous patches lying shoreward of the offshore reef structures as seen in the Palk Bay, the Gulf of Mannar and the Gulf of Kutch. अब यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से ये जो बने हुए हैं, ये इस तरीके के आइसोलेटेड पैचेस हैं अलग-अलग, ठीक है। तो these are your patch reefs. पाए कहां पर जा रहे हैं? इंडिया में तीन रीजन आपको बताए गए हैं। एक तो गुजरात में आप देखेंगे गल्फ ऑफ कच्छ में, और बाकी साउथ में अगर आप देखेंगे तो पाल्क बे और दी गल्फ ऑफ मन्नार में, ठीक है। पाल्क बे और gulf of Mannar of India और श्रीलंका के बीच में देखिएगा जहां पर आपको बीच में एडम्स ब्रिज दिखाई देता है, एडम्स ब्रिज यानी कि जिसको राम सेतु या राम ब्रिज भी बोला जाता है, उसके ऊपर आप देखेंगे there you will find a Palk Bay, और उसके नीचे अगर आप देखेंगे एडम्स ब्रिज के नीचे तो आपको दिखाई देगा गल्फ ऑफ मन्नार। ठीक है, इंडिया और श्रीलंका के बीच में आप इसको मैप में चेक कर सकते हैं रीजन्स कहां पर है। थोड़ा सा इस तरीके के रीजन्स वगैरह भी आप लोगों को जरूर जो है पता होने चाहिए। ठीक है, अब देखिए मैं फिर से मैंने आपको I think पहले भी किसी कोर्स के थ्रू ये चीज़ बताई है कि ज्योग्राफी वगैरह में जो मैप्स आते हैं या मैप वर्क की प्रैक्टिस हम लोग कैसे करें, हमें कैसे पता लगेगा कि कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है या कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मैंने आपको वहां पर भी ये चीज़ बड़े क्लियर तरीके से बताई थी कि आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, कहीं पर भी आप कुछ भी पढ़ रहे हैं, कोई न्यूज़ आर्टिकल पढ़ रहे हैं, एडिटोरियल पढ़ रहे हैं, कोई भी करंट अफेयर का टॉपिक पढ़ रहे हैं, आपको जो भी जगह देखने सुनने को मिलती है, ठीक है, अगर वो जगह आपको बहुत अच्छे से पता है कि कहाँ पर है, ठीक है, बहुत अच्छे से पता होने का मतलब यह है कि इतने अच्छे से पता होना चाहिए कि आप उसको मैप में मार्क कर सकें एग्जैक्ट लोकेशन। ठीक है, अगर नहीं पता है तो उस जगह को आप लोग नोट डाउन करें और उसको आप मैप में जरूर लोकेट करें कि वो कहां पर है, क्योंकि साथ साथ आपको मैप की प्रैक्टिस भी करनी है। क्योंकि ध्यान रखिएगा मेंस का जो एग्जाम होता है, मेंस के एग्जाम के जो पहला पेपर है, ठीक है, जो जीएस का पेपर वन होता है जिसमें हिस्ट्री ज्योग्राफी वगैरह आती है, तो वहां पर एक मैप बेस्ड क्वेश्चन जरूर आता है बीस मार्क्स का। ठीक है, वहां पर आपको दस प्लेसेस दी जाएंगी, उनको लोकेट करना होता है और साथ में उनके बारे में थोड़ा सा चीजें लिखनी होती है। तो उसमें जगह जनरली ऐसी ही आती है जो करंट अफेयर्स में रही हो पिछले एक डेढ़ साल में। ठीक है, तो इसलिए मैं आपको फिर से ये बता रहा हूँ कि यहाँ पर ये चीज़ जैसे आई है कि पाक बे कहाँ पर है या गल्फ ऑफ मन्नार कहाँ पर, तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। अगर नहीं पता है तो प्लीज़ इसको नोट डाउन जरूर कीजिएगा और मैप में जाके इसको जरूर देखिएगा और मार्क जरूर करिएगा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। Barrier Reefs जो तीसरे प्रकार की है Barrier Reefs, ये क्या होती है? They are linear offshore reef structures. ठीक है, लीनियर है यानी कि ये लाइन वाइज होंगी, और ऑफशोर है यानी कि ये समुद्र के पास ऐसा नहीं है। That run parallel to the coast line, coast line जो है उसके पैरेलल चलेंगी, and arise from submerged shelf platforms. ठीक है, जो सबमर्ज्ड शेल्फ है उसके प्लेटफॉर्म से ये अराइज करेंगी। The water body between the reef and the shore is termed as lagoon, उसको बोला जाता है lagoon. And barrier reefs India में कहां कहां पाई जाती हैं? जो अंडमान एंड निकोबार में से निकोबार है वहां, और लक्षद्वीप में। ठीक है, यहां पर आप नीचे देख सकते हैं जो मैंने आपको दिखाया, this is your barrier reef. इसके बाद जो चौथा है that is known as atoll reef. Atoll reef जो है एक तरीके से आप कह सकते हैं जो अपने आप में कुछ पैटर्न बना रहा है, कोई डिजाइन पैटर्न टाइप बना रहा है, उसको बोला जाता है Atoll Reefs. जैसे दिया गया है कि they are circular, semi circular reefs that arise from subsiding sea floor platforms as coral reef building keeps ahead of subsidence. ठीक है, सब्सिडेंस का मतलब क्या होता है? धंसना। ठीक है, कि जो बिल्डिंग प्रोसेस है वो ज्यादा तेज हो रही है, धंसने की प्रोसेस कम हो रही है, तो इस तरीके से ये रीफ्स जो है वो बन जाती है। ठीक है, कहां पर पाई जाती है? They are the examples are atolls of Lakshadweep and Nicobar. ठीक है, फिर से वही लक्षद्वीप में पाए जाते हैं और अंडमान एंड निकोबार के निकोबार में पाए जाते हैं। ठीक है, यहां पर मैंने आपको नीचे एक फिगर दिखाया है, this is your atoll reef only. ठीक, चलिए आगे देखते हैं।
When the reef building do not keep pace with subsidence, reefs become submerged banks as seen in Lakshadweep. अब क्या हो रहा है कि जो सब्सिडेंस है वो ज्यादा तेज हो रहा है और जो रीफ बिल्डिंग की प्रोसेस है वो कम हो रही है। तो उससे क्या होगा कि जो रीफ्स है दे बिकम सबमर्ज्ड बैंक्स, यानी कि ये पानी में क्या हो जाएंगी, सबमर्ज कर जाएंगी, डूब जाएंगी, जैसे कि लक्षद्वीप में देखने को मिलता है। ठीक है, कावरती अटोल जो है, कावरती कहाँ है, Kavaratti is again in Lakshadweep. ठीक है, तो कावरती में जो है सी ग्रासेस उगती हैं उसके ऊपर, मैनग्रोव्स उगते हैं कहां पर, अंडमान एंड निकोबार के जो Coral Reefs हैं वहां पर। ठीक, मैनग्रोव्स के बारे में हम लोगों ने कल बात की है, अंडमान एंड निकोबार में कहां पर है। ठीक है, इसके बाद जो ये चार मेजर रीफ एरियाज हैं इंडिया के, जो हमने बात करी अंडमान एंड निकोबार और हमारा Lakshadweep island, gulf of Mannar और जो गल्फ ऑफ कच्छ है, उसमें से अगर हम बात करें तो जो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स है, they are found to be very rich in species diversity, followed by Lakshadweep, Gulf of Mannar and finally the Gulf of Kutch. तो आपको ये ऑर्डर भी याद रखना है कि सबसे ज्यादा जो डाइवर्स है वो अंडमान एंड निकोबार है, देन यू हैव लक्षद्वीप, ठीक है, then you have Gulf of Mannar and then you have Gulf of Kutch. ठीक है, क्योंकि इंडिया में चार ही जगह पाए जाते हैं तो चारों का ऑर्डर आप बड़े अच्छे से याद रख सकते हैं। ठीक, चलिए इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि Coral Reefs के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं। Coral Reefs are natural protective barriers against erosion and storm surge. ठीक है, स्टॉर्म सर्ज का मतलब क्या है कि जो समुद्र में एक तरीके से तूफान उठता है जिसमें बहुत बड़ी-बड़ी लहरें उठती हैं due to the atmospheric pressure वगैरह की वजह से, ठीक है, that is known as storm surge. तो कोरल रीफ उससे बचाती है। Then coral animals are highly adapted for capturing plankton, ये प्लैंकटन को कैप्चर करते हैं from water, thereby capturing nutrients. तो इससे क्या करते हैं, न्यूट्रिएंट भी कैप्चर करते हैं। They are the largest biogenic calcium carbonate producer. हमने पता है कि ये कैल्शियम कार्बोनेट प्रोड्यूस करते हैं और ये बायोजेनिक है, मतलब ये एक ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं जो कैल्शियम कार्बोनेट प्रोड्यूस कर रहे हैं। ठीक, इसके बाद they provide substrate for mangroves. Substrate का मतलब होता है ऐसा सरफेस जिसके ऊपर कोई भी ऑर्गेनिज्म क्या कर रहा है, ग्रो कर रहा है, ठीक है, या फिर वो अपना नरिशमेंट या अपने न्यूट्रिएंट्स उससे ले रहा है, वो चीज होती है सबस्ट्रेट। यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं सरफेस या फिर कोई ऐसी लेयर, ठीक है, सरफेस और लेयर जिसके ऊपर कोई भी ऑर्गेनिज्म, चाहे वो प्लांट ऑर्गेनिज्म हो चाहे वो एनिमल ऑर्गेनिज्म हो, वो रह रहा है। तो ये मैनग्रोव्स के लिए एक तरीके से इस तरीके का सरफेस या लेयर जो है वो प्रोवाइड करता है। ठीक, Coral Reefs provide habitat for a large variety of animals and plants including avifauna. Avifauna का मतलब होता है एरियल प्लांट्स, यानी कि जो बर्ड्स वगैरह हैं they are known as avifauna. ठीक है, तो इस तरीके के काफी सारे एनिमल्स और प्लांट्स के लिए और इस तरीके की बर्ड्स वगैरह के लिए ये रहने की जगह भी प्रोवाइड करता है, हैबिटेट भी प्रोवाइड करता है। ठीक, इसके बाद हम देख लेते हैं कि थ्रेट क्या क्या है, यानी कि क्या क्या इस तरीके के जो खतरे हैं वो क्या क्या है कोरल्स के लिए। Natural causes may be due to the outbreak of reef destroying mechanisms, bleaching and depletion of essential symbionts. Coral bleaching जो है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। कोरल्स में अगर मैं कहूँ तो अगर हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो एक तो हमें Coral Bleaching का कंसेप्ट जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। दूसरी चीज़ है जो चार टाइप के Coral Reefs के बारे में मैंने आपको बताया, fringing reefs, patch reefs, barrier reefs, atoll reefs, India में कहाँ कहाँ पाई जाती है, कौन सी तरीके की रीफ्स, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद ये जो Coral Bleaching का टॉपिक है, ये कंसेप्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसका क्या मतलब होता है, ठीक है। इसको हम लोग जो है कल के लेक्चर में डिटेल में अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक। फिलहाल आप देख लीजिए यहाँ पर कि नेचुरल कॉज भी है ये। इसके बाद एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज, यानी कि हम बात करें ह्यूमन कॉजेज की, एंथ्रोपोजेनिक का मतलब होता है ह्यूमन कॉजेज, वो क्या क्या है, they may be due to the chemical pollution, chemical can come from pesticides, they can come from cosmetics, industrial pollution है, मैकेनिकल डैमेज, न्यूट्रिएंट लोडिंग अगर हो गई, ठीक है, न्यूट्रिएंट लोडिंग अगर होगी तो क्या होगा, क्योंकि हमें पता है कि न्यूट्रिएंट रिच वाटर में कोरल्स नहीं उगता, कोरल्स को उगने के लिए क्लीन वाटर, क्लियर वाटर चाहिए, ठीक है, तो इसलिए अगर न्यूट्रिएंट लोडिंग होगी तो वहां पर भी फिर कोरल्स को नुकसान है। ड्रेजिंग की प्रोसेस मैंने आपको बताया है क्या होती है, ठीक है, शिपिंग, टूरिज्म, माइनिंग और collection, thermal pollution, intensive fishing etcetera. यानी कि आप इस बात को समझिए कि जिस भी एक्टिविटी से अगर आप इस तरीके के इकोसिस्टम, जो कोस्टल इकोसिस्टम है या मैं कहूँ कि जो हमारा वाटर का इकोसिस्टम है, अगर हम उसको किसी भी मायने में अगर नुकसान पहुंचा रहे हैं तो फिर कोरल्स को उससे नुकसान होगा, ठीक। Coral reef ecosystems world wide have been subjected to unprecedented degradation over the past few decades, यानी कि पिछले कुछ दशकों में काफी ज्यादा इसका डिग्रेडेशन जो है वो हुआ है। Disturbances affecting coral reefs include anthropogenic and natural events, दोनों तरीके से हुआ है, कुछ मैन मेड या ह्यूमन एक्टिविटीज भी हैं, कुछ नेचुरल इवेंट्स भी हैं, दोनों की वजह से ही हुआ है। Recent accelerated coral reef decline seems to be related mostly to anthropogenic impacts, ठीक है, यानी कि अभी जो हाल के दिनों में अगर देखा गया है कि जो कोरल रीफ डिक्लाइन कर रहा है, यानी कि जो इसमें नुकसान पहुंच रहा है, जो इसमें कमी आ रही है, वो ज्यादातर एंथ्रोपोजेनिक इंपैक्ट्स की वजह से है, ठीक है। और वो क्या क्या है, जैसे कि ओवर एक्सप्लॉयटेशन है, ओवर फिशिंग है, increased sedimentation and nutrient overloading, natural disturbances which may cause damage to coral reefs include. Natural तरीके से किस किस तरीके से हो सकता है कि अगर वायलेंट स्टॉर्म्स आ रहा है, यानी कि बहुत ज्यादा तूफान है, फ्लडिंग है, high and low temperature extremes अगर हो गया है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत कम नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद एल नीनो सदर्न ऑसिलेशंस जो होते हैं, sub aerial exposures, predatory outbreaks and epizootics. Epizootics is a kind of a disease. Predatory outbreaks का मतलब होता है कि इसको, इसके ऊपर अटैक किया जाता है, इसको अगर खाया जाता है तब, और sub aerial exposure is also something which is related to this thing only, ठीक है। इसको भी हम लोग जो है कल के क्लास में इसको लेकर हम लोग थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे कि एपिजूटिक्स क्या होता है, प्रीडेटरी आउटब्रेक क्या है, ये सब एरियल एक्सपोजर क्या है, ठीक है। सब एरियल एक्सपोजर जनरली क्या होता है कि जब एयर से एक्सपोज हो जाती है चीज़, ठीक है, मतलब वो पानी के नीचे नहीं है, ठीक है, अंडरग्राउंड नहीं है, अंडर वाटर नहीं है, वो पानी से ऊपर है, यानी कि हवा में एक्सपोज होती है, उससे भी इसको किस तरीके से नुकसान होता है, ब्लीचिंग वगैरह का जो इसमें चांसेस हैं वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इन चीज़ों को हम लोग कल के पार्ट में जब Coral Bleaching को समझेंगे डिटेल में तो वहां पर चीज़ों को समझेंगे, ठीक है। Coral reef bleaching is a common stress response of corals to many of the various disturbances mentioned above, ठीक है, यानी कि इन सारे के सारे जितने भी यहाँ पर स्ट्रेसेस के बारे में बताया गया है या डिस्टर्बेंसेस के बारे में बताया गया है, इनको रिस्पॉन्ड कैसे करता है corals? By the coral bleaching, ठीक है, उसकी ब्लीचिंग हो जाती है। और ब्लीचिंग बेसिकली कुछ नहीं है, अगर मैं आपको जनरल टर्म्स में बताऊं तो ब्लीचिंग का मतलब है कि जो मैंने आपको कलर दिखाए कि कोरल में इतने सारे कलर होते हैं, तो ब्लीचिंग का मतलब क्या है कि कलर अब कहां से आते हैं, मैंने आपको बताया कलर आते हैं जो जूनथलाई उसके साथ रह रही है उसको, ठीक है। तो अगर कंडीशंस अनफेवरेबल होती हैं तो क्या होता है कि जूनथलाई को वो बाहर फेंक देता है, that is it, ठीक है। और उससे उसका खुद का भी नुकसान है, क्योंकि आपको पता है कि जूनथलाई उसको खाना बना के देती है, जूनथलाई उसको कलर देती है, तो उसका जो डीकलरेशन एक तरीके से हम कह सकते हैं हो जाता है, that is known as coral bleaching, ठीक है। Coral Bleaching के टाइम पर अगर आप कोरल्स देखेंगे तो they will be all white, उनका कोई कलर ऐसा नहीं होगा, नुकसान उसका खुद से ही है। लेकिन वही बात है कि अगर उसके ऊपर स्ट्रेस पड़ता है तो फिर वो उसको छोड़ के चला जाता है। जैसे कि इसको अगर आप रिलेट करना चाहें तो जैसे आजकल की डेट में हुआ है, जैसे मान लीजिए क्या है कि कोविड का टाइम आया तो इसको आप रिलेट कर सकते हैं कंपनीज के साथ। अब कंपनीज को क्या हुआ कि कंपनीज को नुकसान हुआ, ठीक है, कंपनीज के ऊपर स्ट्रेस पड़ा तो उन्होंने सबसे पहले क्या करा, जो अपने एम्प्लॉयज थे उनको भगाया, ठीक है। काफी सारी कंपनीज ने इस तरह के ले ऑफ्स वगैरह करे तो कंपनीज ने एम्प्लॉयज को भगाया, ठीक है। लेकिन बाद में उनको ये नहीं पता कि उससे उनका खुद का भी नुकसान जो है वो हुआ है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर आप किसी को हटा रहे हैं तो उनका काम वगैरह तो फिर आपको नहीं मिल पाएगा, उनकी सेवाएं नहीं मिल पाएंगी, तो उससे नुकसान आपका भी है। तो this is the same thing which you can relate with the coral bleaching कि कोरल पे ऊपर अगर स्ट्रेस पड़ता है तो जो व्यक्ति उसको खाना खिला रहा था, जो उसको कलर दे रहा था, वो उसी को सबसे पहले भगाएगा, ठीक है, और उससे नुकसान उसके खुद का भी होगा, ठीक है, उसका जो कलर वगैरह है वो खत्म हो जाएगा। तो एक चीज का लेकिन यहाँ पर और भी ध्यान रखना है कि Coral Bleaching जो है वो डेथ ऑफ कोरल्स नहीं है, ठीक, वो डेथ ऑफ कोरल्स नहीं है, वो एक इंटरमीडिएट स्टेज है। अगर बहुत समय तक Coral Bleaching रहती है, मतलब बहुत समय तक अगर जूनथलाई उसके पास वापस नहीं आता है तो फिर कोरल मर जाएगा, क्योंकि उसको न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो इसलिए Coral Bleaching अगर अपने आप में बात करें तो coral bleaching is not the end और not the death of corals, वो सिर्फ एक डीकलरेशन की प्रोसेस है, या फिर हम कहेंगे कि जब उसके साथ जूनथलाई नहीं है, एक बिछड़ने की प्रोसेस है, ठीक है। दोनों आपस में बिछड़ गए हैं, दोनों को एक दूसरे से फायदा हो रहा था, लेकिन दोनों आपस में बिछड़ गए हैं, वापस से अगर दोनों के बीच में प्यार उमड़ता है और वापस से अगर जूनथलाई कोरल के पास आ जाता है तो फिर दोनों की जिंदगी जो है वो खुशहाल हो जाएगी। तो इस तरीके का यहाँ पर प्रोसेस है, थोड़ा सा मैंने कहानी के रूप में आपको समझाया, बाकी मैं कल को आपको इसको थोड़ा सा और डिटेल में टेक्निकल टर्म्स में थोड़ा साइंटिफिक टर्म्स यूज करते हुए इस चीज़ों को समझेंगे, लेकिन I hope कि एक ब्रॉड वे में क्या होता है Coral Bleaching ये आप यहाँ पर समझ गए होंगे, ठीक है। तो बाकी का जो लेक्चर है इसको हम कल कंटिन्यू करेंगे और I hope कि ये एक से दो लेक्चर और लगेंगे, ये चैप्टर जो है फिर कंप्लीट हमारा हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन करके उसमें पूछ सकते हैं, that is ookul G S UPSC discussion forum. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी इस पूरी की पूरी video सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं, साथ ही साथ चैप्टर वाइज नोट्स भी मिल रहे हैं और क्विजेस भी बहुत जल्द जो है वो अपडेट कर दिए जाएंगे। तो वीडियोस के थ्रू आप लोग सीख सकते हैं, कंसेप्ट समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। नोट्स के थ्रू आप लोग क्विकली चीज़ों को रिवाइज कर सकते हैं और क्विजेस के थ्रू आप लोग अपनी प्रिपरेशन, अपनी तैयारी को असेस कर सकते हैं। कोर्स परचेस करने संबंधी अगर आप कोई टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो आप हमसे इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई भी और बात शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें या कुछ बताना चाहें तो उसके लिए आप हमें इस ईमेल आईडी के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, लिंक्डइन पर और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह video पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये video कैसा लगा।